Delhi police recruitment 2020। नमस्कार दोस्तों, दिल्ली पुलिस रिक्रूटमेंट 2020 को लेकर बड़ी अपडेट आपके सामने आज हम लेके आए। इस बार नंबर ऑफ फॉर्म कितना अप्लाई हुए, साथ ही बात करें तो इस बार कितने कैंडिडेटों को रिटन टेस्ट में क्वालिफाई किया जाएगा। जी हां दोस्तों, क्योंकि इस बार आपका सबसे पहले रिटन टेस्ट ही होने वाला है, तो यहां पर रिटन टेस्ट में आखिर कितने कैंडिडेट क्वालिफाई किए जाएंगे जिनका यहां पर फिजिकल फिटनेस टेस्ट होने वाला है। जी हां दोस्तों, दिल्ली पुलिस का फिजिकल है उसका लेवल थोड़ा हार्ड होता है, इसलिए यहां पर रिटर्न में कितने गुना कैंडिडेटों को पास किया जाएगा और इस बार की जो आपकी cut off है वो कितनी रह सकती है, मतलब फिजिकल के लिए कितने नंबर वाले कैंडिडेटों को बुलाया जा सकता है, इसको लेकर पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में आज हम विस्तार से बताने वाले हैं। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा, साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि दिल्ली पुलिस रिक्रूटमेंट 2020 को लेकर कोई भी नई अपडेट आए तो उसकी जानकारी भी आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। तो चलो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि इस बार टोटल नंबर ऑफ फॉर्म है वो लगभग कितने अप्लाई हुए। दोस्तों अगर बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर बात करें दिल्ली पुलिस रिक्रूटमेंट 2017-18 की जो भर्ती थी उसकी अगर यहाँ पर बात करें तो उसमें नंबर ऑफ फॉर्म है वो 12.5 लाख फॉर्म यहाँ पर अप्लाई हुए थे। 12,50,000 के लगभग फॉर्म अप्लाई हुए थे, जिनमें से मात्र फिजिकल में 1,50,000 कैंडिडेट ही क्वालिफाई हो पाए थे। इस बार की अगर बात करें तो इस बार टोटल नंबर ऑफ फॉर्म की बात करें तो 20 लाख प्लस फॉर्म इस बार अप्लाई हुए और इसका कारण भी सीधा सीधा मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पर आपको एज क्राइटेरिया में भारी छूट दी गई है। जी हाँ दोस्तों, एज क्राइटेरिया में भारी छूट दी गई और दूसरा कारण आपका यह है कि सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले रिटन टेस्ट होने वाला है, तो ये भी एक बड़ा कारण है। CGL के साथ में बीटेक वाले कैंडिडेट भी इस बार इसका फॉर्म अप्लाई जरूर किया है। तो यहां पर बात करें तो ये एक बड़ा रीजन है कि आपकी जो cut off है उसमें भी बड़ा अंतर आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन कुछ डिफरेंट भी है यहाँ पर, इस बार आपके नेगेटिव मार्किंग भी शामिल कर लिए, मतलब 0.20-25 है वो आपके नेगेटिव मार्किंग है, 1/4 आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी एसएससी की तरफ से, जबकि पहले ये नेगेटिव मार्किंग नहीं होती थी। अब बात करते हैं दोस्तों, इस बार अगर 20 लाख प्लस फॉर्म अप्लाई होते हैं तो आपकी cut off कितनी जाएगी और कितने कैंडिडेटों को रिटर्न में क्वालिफाई किया जाएगा। दोस्तों मैं बता देता हूं, फिजिकल के लिए क्वालिफाई होने वाले कैंडिडेटों की अगर बात करें तो यहां पर एसएससी ने दिल्ली पुलिस रिक्रूटमेंट को लेकर साफ साफ बता दिया है कि 12 गुना कैंडिडेटों को, वैकेंसी का 12 गुना कैंडिडेटों को हम फिजिकल के लिए क्वालिफाई करेंगे। तो यहां पर आप देख सकते हो 70,000 के लगभग कैंडिडेट होंगे जिनको यहां पर रिटन टेस्ट में क्वालिफाई किया जाएगा।
अब बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर 8 से 9 लाख फॉर्म है वो पिछली भर्ती से ज़्यादा अप्लाई हुए। दूसरी बात, पिछली भर्ती में 6000 वैकेंसी थी और रिटर्न में 6000 ही पास किया था, लेकिन इस बार आपकी वैकेंसी 6000 के लगभग है, लेकिन पास यहाँ पर 70,000 कैंडिडेटों को किया जाएगा। तो ऐसे में क्या रिटर्न की cut off आपकी बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी? बढ़ेगी तो कितनी बढ़ेगी, और आखिर अगर cut off बढ़ती भी है तो फिजिकल में कौन कौन से अभ्यर्थी पास होंगे? क्या 12% कैंडिडेट रिटर्न में क्वालिफाई करना सुफिशिएंट है या और कैंडिडेटों को करना पड़ेगा पास? दोस्तों मैं बता देता हूं आपको डिटेल से, क्योंकि कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जो यहां पर रिटर्न आराम से पास कर लेंगे और रिटर्न में अच्छे नंबर भी बना लेंगे, लेकिन वो फिजिकल पास नहीं हो पाएंगे। क्या ऐसे में वैकेंसी आपकी खाली रह जाएगी? तो दोस्तों इसके लिए यहाँ पर एसएससी ने पहले से ही 12 गुना कैंडिडेटों को क्वालिफाई करने की बात कही है। अगर आपकी वैकेंसी में कुछ अंतर देखने को मिलेगा तो और भी कैंडिडेटों को यहाँ पर पास किया जा सकता है। अब बात आती है दोस्तों पिछली cut off की। अगर हम बात करें तो पिछली ईयर की जो आपकी नेक्स्ट ईयर की जो पिछली ईयर की आपकी जो लास्ट ईयर की जो वैकेंसी थी दिल्ली पुलिस रिक्रूटमेंट की, उसमें यहाँ पर आपके ओबीसी जनरल कैटेगरी की बात करें तो 77 जनरल की cut off रही थी और ये cut off थी फाइनल cut off. जी हाँ दोस्तों, फाइनल cut off थी। यहाँ पर आपका मतलब स्वतंत्र जिनके नंबर थे उनको फाइनली यहाँ पर दिल्ली पुलिस में भर्ती कर लिया गया था। जनरल कैटेगरी वालों को 76 आपके ओबीसी कैंडिडेट थे जिनको यहाँ पर दिल्ली पुलिस में फाइनली सिलेक्शन किया गया था। SC ST की यहाँ पर 72 और 74 के लगभग रही थी। तो दोस्तों इन सबको देखा जाए तो इस बार आपके cut off है क्या पिछली cut off से बढ़ेगी या बिल्कुल भी नहीं बढ़ने वाली या फिर कम रहेगी? तो दोस्तों इसका अंदाज आप खुद भी लगा सकते हो, क्योंकि ये cut off रही थी इसमें केवल यहाँ पर आपकी जितनी वैकेंसी थी उतने ही कैंडिडेट क्वालिफाई किए गए थे। अगर वैकेंसी उस टाइम 7000 के लगभग थी तो 7000 कैंडिडेटों को ही पास किया गया था। लेकिन दोस्तों बात इस बार की है, इस बार आपके 12 गुना कैंडिडेट मतलब 70,000 कैंडिडेट यहाँ पर ज़्यादा पास किए जा रहे, 70,000 कैंडिडेट पास किए जा रहे हैं। तो ऐसे में आपकी cut off क्या बढ़ने के चांसेस है या नहीं, क्योंकि साथ में आपके नेगेटिव मार्किंग भी होने वाले। दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं, इस बार आपका नॉर्मलाइजेशन का रूल भी लागू होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, नॉर्मलाइजेशन का रूल भी यहाँ पर आपका लागू होगा, जिससे भी आपको एक बड़ा फायदा यहाँ पर मिल जाएगा, क्योंकि दिल्ली पुलिस रिक्रूटमेंट भी एक लंबे समय तक चलने वाला है और इन सबको अगर देखा जाए तो नॉर्मलाइजेशन का आपको सीधा सीधा फायदा यहाँ पर मिलने वाला है, क्योंकि कई पेपर ऐसे होंगे जिनमें यहाँ पर जीएस हार्ड आ जाएगा, जबकि कुछ पेपर ऐसे होंगे जहां पर जीएस है वो इजी आपको देखने को मिल जाएगा और कई में मॉडरेट। तो इन सबको मिलाकर आपका एवरेज यहाँ पर रेशियो निकाला जाएगा एसएससी की तरफ से। तो कुछ पेपर अगर बात करें दोस्तों एसएससी जीडी कांस्टेबल की, तो वहां पर भी कुछ कैंडिडेट ऐसे थे जिनके यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन में 0.
समथिंग से लेकर 1 नंबर या 2 नंबर तक बढ़े थे, जबकि कुछ कैंडिडेट ऐसे थे जिनके 10 से 12 नंबर भी नॉर्मलाइजेशन में बढ़े थे। अगर दोस्तों आप इन सबको देखे जाओ तो यहाँ पर अगर आपके 70 नंबर है और अगर आपके 12 नंबर नॉर्मलाइजेशन में बढ़ जाते तो आपके 82 नंबर हो जाते हैं। जबकि अगर यहाँ पर आपके 70 नंबर है और आपके 2 नंबर ही नॉर्मलाइजेशन में बढ़ते हैं तो आपके 72 नंबर हो जाएंगे। दोस्तों ये एक बड़ा कारण है, ये आपका बढ़ने का कारण मैं बता देता हूँ, आपके पेपर पे डिपेंड करेगा आपके पेपर का लेवल किस प्रकार है। अगर आपके पेपर का लेवल अगर टफ है, हार्ड है, तो आपके नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं। अगर आपका पेपर नॉर्मल है तो आपके नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं। तो दोस्तों यही अगर हम बात करें तो आखिर कितने नंबर तक आपको दिल्ली पुलिस में सिलेक्शन लेने के लिए, दिल्ली पुलिस में फिजिकल के लिए क्वालिफाई होने के लिए लाने ही पड़ेंगे। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, अगर आप जनरल या ओबीसी से बिलोंग करते हो और अगर आप 70 प्लस ही स्कोर करते हो तो आपका 100% चांसेज इस बार बन जाएगा। जी हाँ दोस्तों, 100% आपका दोस्तों यहाँ पर आपको फिजिकल के लिए क्वालिफाई कर दिया जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि पिछली बार की cut off 76 रही थी, लेकिन इस बार की cut off 70 क्यों रहेगी। दोस्तों मैं बता देता हूँ, पिछली बार जितनी आपकी वैकेंसी थी 6000 वैकेंसी थी, तो 6000 ही कैंडिडेटों को पास किया गया था, लेकिन इस बार आपकी वैकेंसी का 12 गुना कैंडिडेट रिटर्न में क्वालिफाई किया जाएगा। मतलब कहाँ 6000 और कहाँ 70,000, तो आपकी cut off कहाँ पर बढ़ेगी, कितनी बढ़ेगी, बिल्कुल नहीं बढ़ने के चांसेज है, cut off आपकी कम ही रहने की चांसेज है। साथ ही आपकी नेगेटिव मार्किंग का भी बहुत बड़ा असर आपको दिल्ली पुलिस रिक्रूटमेंट 2020 में देखने को मिल जाएगा, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है तो आप पूरे क्वेश्चन करके आओगे और कम से कम आपके अगर कम से कम माने तो 5 से 7 क्वेश्चन आपके ऑलरेडी नेगेटिव मार्किंग न होने के कारण आपके सही हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर आपके नेगेटिव मार्किंग होगी तो 5 से 7 नंबर आपके माइनस जा सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आपके पिछली भर्ती में 75 आए थे तो नेगेटिव मार्किंग कारण इस बार आपके 65 तक भी नंबर आ सकते हैं। तो आपकी cut off यहीं के आसपास रहने वाली है फिजिकल के लिए। दोस्तों अगर आप इतने नंबर लेके आते हो तो आपका फिजिकल के साथ ही फाइनल सिलेक्शन का भी चांसेस बन जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों, अगर आप रिटर्न क्वालिफाई कर लेते हो, आपको फिजिकल के लिए बुला लिया जाता है, तो बहुत से कैंडिडेट ऐसे भी होंगे जो CGL, CPO या फिर बीटेक वाले कैंडिडेट है, वो यहाँ पर अच्छा स्कोर कर पाएंगे, लेकिन उतना अच्छा भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पर जीएस है और जीएस उनका थोड़ा वीक ही होता है। तो इन सबको देखा जाए 60 क्वेश्चन आपके जीएस के मिल जाएंगे, 50 जीएस और 10 कंप्यूटर के आपके मिलेंगे, तो 60 क्वेश्चन है और यही एक पार्ट होगा जो आपका सिलेक्शन निश्चित करेगा। दोस्तों इसके बाद में आपका फिजिकल होगा जिसमें 1600 मीटर की आपकी रनिंग होगी, जिसमें 6 मिनट का आपको समय दिया जाएगा, 14 फीट का आपका लॉन्ग जंप होगा, जिसमें आपको 3 चांस दिए जाएंगे और 3 नो का आपका हाई जंप होगा। दोस्तों ये फिजिकल क्राइटेरिया भी बहुत ही ज़्यादा टफ है। पिछली भर्ती की अगर यहाँ पर बात करें तो 100 में से 15 से 20 ही कैंडिडेट फिजिकल में रनिंग क्वालिफाई हो पा रहे थे। तो इन सबको देखा जाए तो यहाँ पर फिजिकल के लिए क्वालिफाई होने वाले कैंडिडेट, रिटर्न में क्वालिफाई होने वाले कैंडिडेटों का बहुत ही ज़्यादा चांसेज बन जाता है सिलेक्शन होने का, अगर वो फिजिकली फिट हो जाते हैं तो। दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ में जानकारी अपने दोस्तों के पास में भी आप जरूर शेयर करें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।